हाय, मेरा नाम नीरज है। आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। क्या आपने भी Naukri.com पे प्रोफाइल बना लिया है फिर भी आपको Interview Call नहीं आते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि Naukri.com पे अपने प्रोफाइल को किस तरीके से मेंटेन करना चाहिए, की स्किल को कैसे ऐड करना चाहिए, रिज्यूमे हेडर का क्या इंपॉर्टेंस है और डोमेन्स एंड प्रोजेक्ट्स को ऐड करने से क्या फायदे होते हैं। लास्ट में हम लोग बात करेंगे 90 डेज notice period के बारे में। अगर आपका notice period भी 90 डेज है तो जेन्युइन सी बात है, या तो आपको Interview Call कम आते होंगे या नहीं आते होंगे। इस केस में 90 डेज notice period से कैसे छुटकारा पाना है, इस पे हम लोग डिटेल में बात करेंगे। अगर आप हमारे YouTube चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और मैं शेयर करता हूं अपना स्क्रीन और बताता हूं कि Naukri.com के प्रोफाइल को किस तरीके से अपडेट करना चाहिए, मेंटेन करना चाहिए।
आपकी स्क्रीन पे Naukri.com की वेबसाइट खुली हुई है। इस पे जाके अगर आपने रजिस्टर नहीं किया हुआ है तो आप रजिस्टर भी कर सकते हैं। रजिस्टर का बटन आता है, इस पे जब क्लिक करेंगे तो आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन ये कलेक्ट करता है, जैसे आपका नाम, आपका ईमेल आईडी, आप पासवर्ड सेट कर सकते हैं, अपने मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं, वर्क रिलेटेड स्टेटस आप ऐड कर सकते हैं, अपने रिज्यूमे अपडेट कर सकते हैं। इनिशियली जो है 5 और 6 इंफॉर्मेशन ये कलेक्ट करता है और आपका प्रोफाइल यहाँ पे बन जाता है। तो अगर आपने अपना प्रोफाइल नहीं बनाया है तो आप बना सकते हैं और उसके बाद फिर हम लोग देखने वाले हैं कि बनाने के बाद कैसा स्क्रीन मिलता है, कैसे अपडेट करते हैं। तो जैसे ये मैंने अपना प्रोफाइल आपके सामने रख दिया है, मेरा प्रोफाइल आपको दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए, मैं अभी लैपटॉप में स्क्रीन शेयर करके आपको दिखा रहा हूं। अगर सेम चीज आप करना चाहें तो मोबाइल में भी कर सकते हैं, एंड्रॉयड ऐप में भी कर सकते हैं, आईओएस में भी कर सकते हैं। तो ऑप्शंस जो हैं हर जगह सेम ही मिलते हैं। तो एक तो है ऑप्शन कि आप यहाँ पे पहले प्रोफाइल बना लीजिएगा अगर नहीं बनाया है, और आपने बना लिया है तो आपको कॉल्स कैसे आएंगे उस पर हम लोग बात करने वाले हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं how to update maintain profile in Naukri.com, how to set key skill, role of resume header, domain and projects and rid of 90 days notice period. तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आता है व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल का, ठीक है। और ये बताता भी है कि आपका प्रोफाइल कितना अपडेटेड है। अगर आप यहाँ देखें तो ये जो लेफ्ट साइड में आ रहा है, यहाँ पे दिखा रहा है कि 90% अपडेटेड है। मेरा नाम आ रहा है, ये मेरा रिज्यूमे हेडर आ रहा है, लास्ट अपडेटेड टुडे आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे कंप्लीट प्रोफाइल का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ से भी जा सकते हैं, सेम काम भी हम यहाँ से कर सकते हैं व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल में। तो व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल पे जब हम लोग क्लिक करते हैं तो ये पूरा डिटेल खुल के आ जाता है, जहां पे देखिए मेरा नाम आ रहा है, मेरा लोकेशन आ रहा है, आ, मेरा करंट एक्सपीरियंस आ रहा है।
मोबाइल नंबर मैंने जीरो जीरो कर दिया है, मेरा ईमेल आईडी आ रहा है, notice period कितना है वो आ रहा है, वो सारी चीजें आ रही हैं। अगर इसमें आपको अपडेट करना हो, फिर यहाँ पर रिज्यूमे का सेक्शन है, रिज्यूमे का सेक्शन है, रिज्यूमे हेडलाइंस है, देखिए ये रिज्यूमे है, उसके बाद रिज्यूमे हेडलाइंस है, उसके बाद की स्किल है, एम्प्लॉयमेंट है, एजुकेशन है। तो इन सारी चीजों का जो है हम लोग अपना इंफॉर्मेशन इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको अगर एडिट करते हैं तो बेसिक डिटेल में हम लोग नाम डाल सकते हैं, टोटल एक्सपीरियंस डाल सकते हैं, करंट सैलरी जो है वो डाल सकते हैं, करंट लोकेशन डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, अपना ईमेल आईडी डाल सकते हैं, notice period कितना है वो डाल सकते हैं, ये पहले टैब में। उसके बाद हम लोग रिज्यूमे हेडलाइंस, देखिए रिज्यूमे हेडलाइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंस है। रिज्यूमे हेडलाइंस का इंपॉर्टेंस क्या है कि जब कोई भी रिक्रूटर, कोई भी रिक्रूटर जब आपका प्रोफाइल सर्च करता है तो ये जो रिज्यूमे हेडलाइंस है उसको दिखता है। अगर आपका रिज्यूमे हेडलाइन बहुत इंप्रेसिव है और उस हेडलाइंस पे आपने सारे इंफॉर्मेशन दे दी, दे दिए हैं, जैसे मैंने यहाँ दिया है senior dot net developer with nine years of experience, तो दो चीजें उसको आसानी से समझ में आ रही है। इसमें अगर मैं ऐड कर दूं senior dot net developer with nine years of experience, उसके बाद मैं लिख दूं करंट लोकेशन नोएडा, तो कुछ चीजें जो है रिज्यूमे हेडलाइन से ही उसको पता चल जाएगा कि करंट लोकेशन नोएडा है, जॉब लोकेशन भी नोएडा है, एक्सपीरियंस जो है नाइन इयर्स है, जो स्किल सेट है DOT NET डेवलपर है। तो आप जब कभी भी अपना प्रोफाइल अपडेट करें तो आप मेक श्योर करिएगा कि रिज्यूमे हेडलाइंस को अच्छे से अपडेट करिएगा। उसके बाद की स्किल आता है। की स्किल का मतलब है कि आपको जितनी टेक्नोलॉजी, आपको जो भी आता है, आप मार्केटिंग से हैं, मार्केटिंग में आपको कोई प्रोडक्ट बेचना आता है, क्लाइंट को ऑनबोर्ड करना आता है, आप डेवलपमेंट में है, आपको जावा आता है, आपको DOT NET आता है, आपको सी शार्प आता है, आपको जावा स्क्रिप्ट आता है, जो भी आता है आपको की स्किल में डालना होता है। क्योंकि समझिए, मैं एक एग्जांपल आपको देता हूं, जैसे मैं एक शॉपिंग साइट का एक एग्जांपल देता हूं, जैसे फ्लिपकार्ट पे हम लोग कोई चीज जब शॉपिंग करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, जैसे मैं अगर यहां पे करूं लैपटॉप, राइट, लैपटॉप। अब लैपटॉप में क्या, तो मैं क्या करता हूं या कोई भी व्यक्ति क्या करता है, फिल्टर लगाता है। हमने सेट कर दिया कि पचहत्तर हजार के आसपास होना चाहिए, कोर आई सेवन होना चाहिए, हम फिल्टर लगाते हैं। उसके बाद मैंने बताया कि भाई एचपी का होना चाहिए, फिर हमने बताया कि स्क्रीन साइज कितनी होनी चाहिए, फोर्टीन इंच होनी चाहिए। उसके बाद हमने बताया कि ब्रांड जो है एचपी, उसके बाद स्क्रीन साइज बता दिया, टाइप बता दिया कि थिन एंड लाइट लैपटॉप होना चाहिए। तो उसके बाद देखिए फिल्टर जो है ना, ये डेटा एकदम कम हो जाता है, मतलब जो हमको चाहिए वही मिलता है। तो जो recruiters होते हैं, जो भी रिक्रूटर होता है, उनको भी ऐसे ही पैनल मिलता है। जैसे मैं अगर एक बात बताऊं, एक चीज Naukri.com पे ही मैं आपको दिखाता हूं, यहां job search कर रहे हैं, मैंने लिखा यहां DOT NET, मैंने एक्सपीरियंस बताया फाइव ईयर्स, मैंने लिखा नोएडा।
ठीक है, और मैं सर्च करता हूँ तो मुझे यहाँ पे फिल्टर ऑप्शन मिलता है कि हमको वर्क फ्रॉम ऑफिस चाहिए, वर्क फ्रॉम होम चाहिए, हाइब्रिड चाहिए, फिल्टर लगा लूंगा। एक्सपीरियंस कितना चाहिए मैं ऊपर नीचे कर सकता हूँ, किस डिपार्टमेंट का होना चाहिए मैं यहाँ फिल्टर लगा सकता हूँ। मैं अभी job search कर रहा हूँ उस केस में, ठीक है। सैलरी कितनी चाहिए, 20 से 25 लाख चाहिए। मैंने जितने फिल्टर मुझे लगाने थे मैंने लगा दिया। मैं मेरी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए और उस तरीके का जो भी जॉब आएगा तो शॉर्ट होके, भले Naukri.com पे हजारों जॉब्स पड़े हुए लेकिन ये शॉर्ट होके दो में आ गए। तो जो recruiters होते हैं उनके पास भी ऐसा ही पैनल होता है। वो जब सर्च करते हैं तो वो लिखते हैं DOT NET का बंदा चाहिए, सी शार्प का बंदा चाहिए, एक्सपीरियंस 9 ईयर चाहिए, लोकेशन नोएडा चाहिए, इस तरीके से। और जो काफी इंपॉर्टेंट बात है, अपडेटेड रिज्यूमे, वो ये उनके पास एक और चीज होता है कि उन, जो भी बंदे का रिज्यूमे उनको दिखना चाहिए वो लास्ट 2 दिन में अपडेट होना चाहिए, ठीक है। अब आप पूछोगे कि लास्ट एक बार मैंने प्रोफाइल क्रिएट कर दी, मैंने अपडेट कर दी, तो मैं क्या अपडेट करूं? देखिए कुछ नहीं करना है। आप अगर आपको ये सारे प्रोफाइल जब आपने बना लिए हैं, काफी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, बहुत लोगों को इसी वजह से कॉल नहीं आता। जैसे मैंने मान लीजिए कि मैंने 10 दिन पहले रिज्यूमे बनाया, Naukri पर अपडेट कर दिया और सब ओके है, ठीक है, और यहाँ आ रहा है लास्ट अपडेटेड टुडे आ रहा है ना, मान लीजिए कि एक महीना पहले ही मैंने, 10 दिन पहले ही मैंने रिज्यूमे अपडेट किया और वो कर दिया, छोड़ दिया, यहाँ लास्ट अपडेटेड अगर आ रहा है ना 10 डेज एगो, तो आपका रिज्यूमे कभी भी आ, उस रिक्रूटर के पास पहुंचेगा ही नहीं। उन्होंने फिल्टर लगा रखा है कि वैसे वैसे डेवलपर, वैसे एम्प्लॉय, वैसे कैंडिडेट का रिज्यूमे उनको देखना है जिनका रिज्यूमे जो है ओनली 2 डेज पहले अपडेट हुआ है या 2 दिन के अंदर अपडेट हुआ है। तो कुछ नहीं है, मान लीजिए कि आपने ये प्रोफाइल 90% नहीं, आपने ये प्रोफाइल 100% कंप्लीट कर लिया है, फिर भी यहाँ आपका लास्ट अपडेटेड जो है बदलते रहना चाहिए। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आप सिंपल जाइए व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल में जाइए, रिज्यूमे हेडलाइंस में जाते हैं, इसको एडिट करते हैं, यहाँ सेव कर देते हैं। कुछ भी खोलिए, कुछ भी करिए, आप कुछ नहीं, इंप्लॉयमेंट में जाइए, कहीं भी जाइए, कुछ भी खोल के यहीं जाइए, यहाँ पे क्लिक करके सेव कर दीजिए। तो आपको ये ध्यान देना है कि आपका ये जो चीज है ये अपडेट होना चाहिए। मान लीजिए आपके पास फोन है, आप मेट्रो में चल रहे हैं, आप ट्रेवल कर रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, 30 सेकंड लगते हैं, ओपन करिए, एडिट करिए, अपडेट करिए। ये जब आपका चेंज हो जाएगा ना, जब कोई भी रिक्रूटर जब कैंडिडेट सर्च करेगा ना, तो ये चीज जो है उसके स्क्रीन पे ना आपके रिज्यूमे पहले जाएगी, आपका जो कैंडिडेचर है वो पहले जाएगा, टॉप पे जाएगा, क्योंकि आपने रिसेंटली अपडेट किया। उसके फिल्टर के अकॉर्डिंग वो फिल्टर कर रहे हैं कि 2 दिन में अपडेटेड होना चाहिए, तो वो 2 दिन वाला ही जाएगा क्योंकि आपने रोज अपडेट किया है। तो इसका ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए उसके बाद जो है मैं बात कर रहा था रिज्यूमे हेडलाइंस और की स्किल। आपको जो भी आता है ना की स्किल में यहाँ डाल दीजिए, जो भी जितनी टेक्नोलॉजी आपको आती है आप ऐसे डाल सकते हैं। सी शार्प को, जैसे मान लीजिए सी शार्प को सी शार्प हैश लिखते हैं वो भी डाल दीजिए, और सी शार्प को ऐसे भी लिखते हैं वो भी डाल दीजिए, ठीक है। जावा है, जावा को ऐसे लिखते हैं, मान लीजिए कि कोर जावा भी है, उसको भी उसको भी आप ऐसे लिख सकते हैं। मतलब आपको जितनी चीजें पता है उतनी चीजें आप यहाँ डाल दीजिए। आप सर्च करिए, यहाँ हेल्प आता है तो वो सारी चीजें डालिए, क्योंकि कोई भी रिक्रूटर जब सर्च करता है तो कीवर्ड के बेसिस पे ही सर्च करता है। अगर आपका कीवर्ड सही नहीं है तो आप समझ लीजिए कि आपको कॉल नहीं आने वाला है, ठीक है। उसके बाद आते हैं एम्प्लॉयमेंट पे। एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है, अगर आप फ्रेशर हैं तो कोई बात नहीं, आप छोड़ सकते हैं। अगर आपको एक्सपीरियंस है तो आप जो है कहाँ काम किया है, कब से कब तक काम किया है, क्या प्रोफाइल थी, क्या करते थे, क्या स्किल सेट था, ये आप वहां पे ऐड कर सकते हैं। जो प्रोफाइल का ऑप्शन होता है वो सारी चीजें आप डाल दीजिए। देखिए एक बार अपडेट कर देंगे, ये हमेशा काम आने वाला है, तो एम्प्लॉयमेंट में आप डाल सकते हैं। उसके बाद एजुकेशन में आपने क्या पढ़ाई की है वो सारी चीजें डाल सकते हैं। उसके बाद आईटी स्किल है, इसी में आएंगे ना, तो आईटी स्किल है। आईटी स्किल में क्या होता है, जैसे रिएक्ट जेएस है, कौन सा वर्जन है, लास्ट यूज कब किया था, टोटल एक्सपीरियंस कितना, ये सारी चीजें आप उस तरीके से यहाँ अपडेट कर सकते हैं। और ये सारी चीजें ना इतनी इंपॉर्टेंस है ना, इतनी इंपॉर्टेंट है बिकॉज रिक्रूटर जो होता है ना उनके पास काफी अच्छा पैनल होता है, वो एक एक चीज को फिल्टर कर सकते हैं। वो कीवर्ड डालेंगे कि रिएक्ट जेएस, रिएक्ट जेएस पे वै, वै, वैसे कैंडिडेट का लिस्ट दिखाओ जिसको मोर देन टू इयर्स का एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप जो है सही तरीके से अपडेट करिए और मैं गारंटी देता हूं, मैं श्योरिटी देता हूं कि आपको कॉल्स आने शुरू हो जाएंगे। मेरे वीडियो को देखने के बाद अगर आपको कॉल्स आने शुरू होते हैं तो कमेंट बॉक्स में आके जरूर बताइएगा, बड़ा अच्छा लगता है सुन के कि अगर मेरा वीडियो किसी का हेल्प करता है। ठीक इसी तरह आता है प्रोजेक्ट्स। प्रोजेक्ट्स में क्या होता है, मान लीजिए कि कोई ऐसे बंदे जो हेल्थ केयर में काम किए हो, तो मान लीजिए किसी कंपनी में आपने हेल्थ केयर में काम किया और हेल्थ केयर के प्रोजेक्ट्स पे आपने काम किया, तो उस प्रोजेक्ट को भी ऐड कर सकते हैं कि मैंने इस प्रोजेक्ट्स पे काम किया, ये टेक्नोलॉजी थी, ये चीजें थी। अगर आपने किसी इन्वेंट्री के लिए काम किया तो आप उस प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं कि आपने इन्वेंट्री के लिए काम किया। तो प्रोजेक्ट्स रिक्रूटर्स जो होते हैं कीवर्ड्स यूज करते हैं, health care, inventory, sales, CRM, तो इस तरीके का अगर आपने प्रोजेक्ट्स किया है तो आप प्रोजेक्ट्स भी डाल सकते हैं। उससे है रिक्रूटर्स के पास आपका प्रोफाइल जल्दी पहुंचेगा और आपको कॉल्स आएंगे। ठीक उसी तरीके से प्रोफाइल समरी होता है। प्रोफाइल समरी में आप अपने लिए अप, अपने बारे में एक ओवरव्यू लिख सकते हैं, अपने बारे में एक ओवरव्यू बता सकते हैं। तो ये तो हुई कि प्रोफाइल में क्या-क्या ऐड करना होता है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि आपको कुछ नहीं करना है, डेली आपको अपना रिज्यूमे, अपना प्रोफाइल ओपन करना है, उसके बाद एडिट पे जाना है, कंप्लीट प्रोफाइल पे क्लिक करिए, एडिट पे जाइए और एक बार अपडेट कर दीजिए। कुछ नहीं करना है, कुछ भी चेंज नहीं करना, अपडेट करना है, ताकि यहाँ पे जो दिखे लास्ट अपडेटेड टुडे, ठीक है, आप संडे इवनिंग कर दीजिए, मंडे को जब रिक्रूटर्स वीकेंड के बाद ऑफिस जाते हैं, जब सर्च करते हैं तो आपका रिज्यूमे जो है ऊपर जाएगा, या सुबह मंडे मॉर्निंग कर दीजिए, डेली मॉर्निंग नाइन ए एम कर दीजिए। तो ये ट्रिक्स आपको तो यूज करना पड़ेगा, अगर आपको कॉल्स नहीं आता तो ये ट्रिक्स तो आपको यूज करना पड़ेगा। हमने क्या-क्या देख लिया, हमने देख लिया कि how to update maintain profile in Naukri.com, how to set key skill, role of resume header, domain and project, जो काफी इंपॉर्टेंट है, जिसपे काफी कमेंट्स आ रहे थे कि read of 90 days notice period. देखिए 90 डेज notice पीरियड सबको परेशान करता है, जिसे देखिए आप क्या कर सकते हैं 90 डेज notice पीरियड के लिए कि आप जो है 90 डेज notice period resume से हटा दीजिए, Naukri.com का प्रोफाइल से हटा दीजिए, आप वहां पे 60 डेज कर दीजिए। जब आपको कॉल आए तो रिक्रूटर को कॉल पे बताइए कि देखिए ऑफिशियली तो 90 डेज है but I can join in 60 days, ये कर सकते हैं आप। कम से कम कॉल तो आएगा, आप इंटरेक्ट तो करेंगे। आप 90 डेज डालेंगे तो आपको कॉल ही नहीं आएगा, तो आप इंटरेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो आप ये कर सकते हैं कि Naukri.com के प्रोफाइल में अपने रिज्यूमे में जो भी notice पीरियड है आप 60 डेज लिखिए। जब आपको कॉल आए तो आप बात करिए, रिक्रूटर को बताइए कि देखिए मेरा ऑफिशियली जो notice पीरियड है 90 डेज है but I can join in 60 days. ठीक है, आपका सिलेक्शन हो जाता है, आपका ऑफर आ जाता है। जब एक बार ऑफर आ जाता है ना तो ऑफर की लाइन लग जाती है। जब एक बार आपको ऑफर आ जाएगा और आप किसी कंपनी को बताओगे कि ये साहब ऑफर, तो आपके पास ऑफर आने लगते हैं। और जब ये एक या दो और ऑफर ले लेते हैं, एक सिक्सटी डेज आपका हो जाता है, फिर कंपनी कहती है कि आप ज्वाइन कर लो, तो आप उनको बता सकते हैं कि देखिए कंपनी तो सिक्सटी डेज पे छोड़ने वाली थी, रिलीज करने वाली थी, बट ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, आपको तीस दिन और इंतजार करना पड़ेगा। अगर वो कहते हैं कि ठीक है आपके लिए मैं तीस दिन और इंतजार कर सकता हूं, एचआर कहता है या कहती है, तो आप जो है उस तरीके से बात कर सकते हैं। देखिए आप ट्रिक्स तो अपनाने पड़ेंगे। इसके बाद जो दूसरा तरीका है, आप ये भी कह सकते हैं कि देखिए ऑफिशियली notice पीरियड तो 90 डेज है but they will release me on 60 days because I am on bench. थोड़ा सा झूठ तो बोलना पड़ता है। अगर आप बेंच पे नहीं है, भले प्रोजेक्ट्स पे हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि मैं बेंच पे हूं या मेरे पास काम कम है तो they will release in 60 days. तो इस तरीके से जो ट्रिक्स हैं आप यूज कर सकते हैं और इससे आपको छुटकारा आ, मिल सकता है। और ये ये मैंने खुद ट्राई किया है, मैंने ही नहीं बहुत लोगों ने, मेरे बहुत सारे साथियों ने, बहुत सारे दोस्तों ने। ये IT में अगर आप है ना तो ये बहुत बड़ी तकलीफ देती है। तो थोड़ा सा ट्रिक्स आप डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से बातें कर लेते हैं, किस तरीके से बातों को घुमाना आपको आता है। तो 90 डेज लिखना बंद करिए Naukri.com पे, आप लिखिए 60 डेज, 45 डेज। जब कॉल्स आए कॉल्स अटेंड करिए, अपने रिज्यूमो को स्ट्रांग बनाइए, अपने बारे में जो है रिक्रूटर को अच्छे से बताइए ताकि वो इंप्रेस हो जाए। और देन आप बताइए कि देखिए ऑफिशियली तो 90 डेज है बट 60 डेज में, 45 डेज में दे विल रिलीज मी। और ये बातें मैं तभी श्योरिटी करूंगा जब आप मुझे ऑफर करोगे। तो अगर आपका कैंडिडेचर स्ट्रांग है तो they will believe on you. और आ, मेरे ख्याल से 10 में से 4 लोगों के साथ ये ट्रिक काम कर जाता है। ये तो रही Naukri.com के बारे में। अगर आप LinkedIn पे भी जॉब अप्लाई करते हैं और कैसे करना है, कैसे अपडेट करना है देखना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, आप देखिए। हमारा एक वीडियो LinkedIn से रिलेटेड है। और आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए।